बात करते हैं singh rashi की। जो singh rashi के जातक हैं, आलस्य आपका सबसे बड़ा शत्रु है। आलस्य से बचें। जो कार्य कल करना आज करें, कोई चीज़ कल पर न टालें। विवादों से बचें, कंट्रोवर्सी में न पड़ें। आपका समय अति स्वर्णिम है, समय का सदुपयोग करना आपके लिए हितकर होगा। धन लाभ के लिए उत्तम चल रहा है, धन की स्थिति अच्छी होगी, नए कार्य होने का योग बन रहा है। पिता का सुख मिलेगा। रोग और शत्रु में वृद्धि हो सकती है, षड्यंत्रकारी विफल होंगे। आज आपकी पदोन्नत हो सकती है, सरकारी जॉब में है तो आज आपको उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। राजनीतिक लाभ मिलेगा, आपकी समस्याओं का समूल समाधान होगा। सावधानी क्या बरतनी है, कर्ज लेने से परहेज करें। उपाय क्या करना, गाय को रोटी और गुड़ खिलावें और आज भगवान भोलेनाथ की आराधना करें। बेलपत्र और एक लोटा जल और सफेद चंदन भगवान शिव को अर्पित करें। ओम नमः शिवाय इस मंत्र से जपें। शुभ अंक है दो, शुभ रंग है नारंगी, लक मीटर छः, हरे कृष्ण। कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा वसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं bhagya guru कार्यक्रम। bhagya guru कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि आज का महामंत्र क्या है और महामंत्र का जप कैसे करेंगे और जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा। पंचांग की क्या स्थिति है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, ये सारी बातें हम आपको विस्तार से बताएंगे। ये बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नमो नीलकंठाय नमः। आज सावन का शुरुआत हो रही है। आज है 22 जुलाई, सावन का पहला सोमवार है। तो आज हम आपको कुछ उपाय भी बताएंगे जिसको अगर करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। ये जो श्रावण मास होता है बड़ा पवित्र मास होता है। श्रावण मास का प्रति सेकंड समय क्षण बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर इसमें जो जातक अगर पूजा पाठ करता है, भगवान शिव की आराधना करता है, बेलपत्र अर्पित करता है, सावन का व्रत रहता है, तो उसके लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो इसमें भगवान शिव की आराधना करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें और जिस मनोकामना से अगर आप सावन में पूजा करते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होता है। ख़ास तौर से जिनको नौकरी चाहिए, अविवाहित लड़कियों के लिए पति चाहिए, या तो उसमें भगवान शिव की आराधना आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। तो भगवान शिव की आराधना करें और प्रत्येक सोमवार के दिन कोशिश करें कि आपका दिन अच्छा हो, उसके लिए क्या करें कि भगवान शिव की आराधना करें, रुद्राभिषेक करें, भगवान शिव को जल अर्पित करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। का महामंत्र है ओम नमो नीलकंठाय नमः। यह जो महामंत्र है देवाधिदेव महादेव का है। सावन का आज प्रथम दिन है, सोमवार शुरुआत हो रही, तो आप इस महामंत्र का कम से कम एक माला जप करें। भगवान शिव को भांग, धतूर और बेलपत्र अर्पित करें, आपकी सारी मनोरथ भगवान भोलेनाथ की कृपा से पूर्ण होगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग के। तो पंचांग में हम आपको बताएंगे कि कौन सी तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा योग है, कौन सा करण है, कौन सा तिथि है, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, सारी बात हम आपको बताएंगे। आइए शुरुआत करते हैं आज के पंचांग की। आज है 22 जुलाई 2024, दिन है सोमवार, प्रतिपदा तिथि है, श्रावण नक्षत्र है, कौलव करण है, सूर्योदय हो चुका है सवेरे पाँच बज के सैंतीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को सात बज के सत्रह मिनट पर। आज चंद्रमा रहेगा मकर राशि में। आज का जो शुभ मुहूर्त है बारह बजे से लेकर के बारह बज के चौवन मिनट तक रहेगा। राहु काल है सवेरे सात बज के उन्नीस मिनट से लेकर नौ बज के दो मिनट तक रहेगा। पूर्व दिशा का दिशा शूल है। तो आज आपको एक बात का ध्यान रखना है, राहु काल में कोई भी कार्य न करें। राहु काल में किया गया कार्य सफलीभूत नहीं होता। दिशाशूल में यात्रा करने से बचें और शुभ मुहूर्त में किया गया कार्य आपके लिए अच्छा रहेगा। अगर कोई भी अच्छा कार्य करना चाहते शुभ मुहूर्त में करें, आपके लिए ठीक रहेगा।